रेवाड़ी के जंग की चर्चा जोरों पर है, जहां कांग्रेस ने HARYANA की राजनीति के बड़े योद्धा कैप्टन अजय यादव के बेटे चिरंजीवी राव पर दाव खेला, तो वहीं BJP ने पूरी तरह से नए चेहरे SUNIL YADAV मुसेपर को चुनावी मैदान में उतारा है। भले ही कांग्रेस और अन्य पार्टियां उन्हें बाहरी बता रही हैं, लेकिन SUNIL YADAV खुद को बाहरी नहीं बताते, वो सब पर भारी अपने आप को बता रहे हैं।
तो रेवाड़ी का रण जारी है और लगातार चुनावी प्रचार भी जारी है। इस वक्त रेवाड़ी जो कि साउथ HARYANA की एक खासी सीट मानी जा रही है, थोड़ी विवादास्पद सीट भी मानी जा रही है, लेकिन विवादों के चलते थोड़ा चर्चित चेहरा भी आप होते जा रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं यादव साहब, SUNIL YADAV मुसेपुर जी, बहुत स्वागत है आपका R9 TV पर। कैसा चल रहा है चुनावी प्रचार?
बढ़िया, बहुत बढ़िया चल रहा है। इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो काम हुए हैं पिछले पाँच साल में, जो देश के लिए एकजुटता हुई है, देश प्रेम की भावना जगी है और जो डेवलपमेंट के काम शुरू हुए हैं, उसके एवज में आज प्रदेश का हर आदमी, देश का हर आदमी BJP, BJP, BJP.
कल हम पहुंचे थे, दरअसल आपका पंजाबी मार्केट पहुंचे थे, वहां कैप्टन यादव जी के बेटे जो कि इस बार आपके प्रतिद्वंदी हैं वो भी आए हुए थे और उनका कहना था कि मुसेपुर साहब दरअसल बाहरी हैं और कैसे वो आप जनता को कह रहे थे कैसे पकड़ेंगे आप। हाँ,
बिल्कुल सही कहा उन्होंने, उन पे तो भारी ही हूं मैं, उन पे भारी पड़ रहा हूं, इसलिए वो भारी भारी कर रहे हैं। अब वो किस लहजे में भारी कर रहे हैं वो आप जाने,
लेकिन चुनौती जो चुनौती है, चुनौती ना सिर्फ ओपोनेंट से है बल्कि अपनी पार्टी से भी आपको चुनौती मिल रही है, ये भी कहा जा रहा है। कापड़ीवास तिहत्तर साल की उम्र में बिल्कुल जोर शोर के साथ कल तो पांच चबाते हुए दरअसल हमें दिखाई दिए वो।
बिल्कुल सही बात आपने कही। जब पंद्रह साल तक पार्टी मेरी माँ है और मैं पार्टी की टिकट पाता रहा, जब जब तक पार्टी मेरी माँ है, और जिस दिन पार्टी ने उनके काम को या उनके व्यवहार को या सिस्टम को कम कर दिया और उनकी टिकट कट गया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक नए नौजवान को, एक आम कार्यकर्ता को टिकट दे दिया, तो वो बागी हो गए। और जो
2014 से पहले वर्चस्व रहा कांग्रेस का, अच्छा खासा वर्चस्व रहा, कैप्टन जी कई बार विधायक वहां से चुने गए। अब 2014 के बाद क्या बदलाव आया है पिछली सरकारों के मुकाबले?
बहुत कुछ बदला है, बहुत कुछ बदला है। आम जनता से पूछो आप, ये क्या सवाल जो मेरे से पूछ रहे हो, आम जनता बताइए क्या क्या बदला है। हमारे देश की स्थिति बदल गई। सबसे पहले तो आप देश से देखो ना, हमारा देश जहां अमेरिकन जो बात करते थे, यूरोपियंस जो बात करते थे, जब हम इंडियंस जाते थे वहाँ पे, मैं घूमता हूँ, मैं भी देख के आता हूँ देशों में, वो ब्लडी इंडियंस कहते थे। आज क्या करते हैं, वो गुलदस्ता लेके एयरपोर्ट पे खड़े होते हैं, हेलीपैड पे खड़े होते हैं।
आखिरी सवाल, देश को कहां से कहां ले गए मोदी जी?
रेवाड़ी को आप कहां से कहां ले जाना चाहते हैं?
बस ये ही समय है रेवाड़ी के अभी बुनियादी काम कराने का, क्योंकि पिछले 30 साल से एक व्यक्ति ने, एक व्यक्ति ने रेवाड़ी को ऐसा बना के रख दिया कि रेवाड़ी को रेवाड़ी नहीं बनने दिया। विकास के नाम पे जीरो, ये क्या हालत थी रेवाड़ी की। और 5 साल में काम हुए हैं और विकास ऐसा होगा कि रेवाड़ी और पेरिस बराबर से लगने लगेंगे आपको कुछ दिन बाद। रेवाड़ी के लोग
तो ये, ये तो 2014 के बाद आपको अपनी पार्टी पे ही सवाल खड़े कर रहे हैं ना फिर आप।
नहीं, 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 पार्टी पे अब तो कुछ ठीक हुआ है, उसकी बाउंड्री वाउंड्री बनी है, अभी डेवलपमेंट हुई है ना। मैं बता रहा हूँ 5 साल में टाइम कम रहा, अभी काम धीरे धीरे होंगे।
आप श्योर हैं कि राव चिरंजीव जो हैं और कापड़ीवास से आप पार पा लेंगे?
डेफिनेटली, डेफिनेटली 15 से 20 हजार में चिरंजीव सिमट रहा है। आप गलत सोच रहे हैं अगर चिरंजीव के बारे में ऐसा सोच रहे हैं तो।
बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया। तो जोश के साथ लगे हुए हैं SUNIL YADAV मुसेपुर साहब, इनका हालांकि अपनी पार्टी के अंदर भी विरोध जारी है, लेकिन इन सभी पार्टी विरोधों से पार पाने के बाद इनका कहना है कि भारी मत के साथ, भारी अंतर के साथ ये जीतने की पूरी उम्मीद लगाए बैठे हैं। और जिस तरीके से मनोहर लाल खट्टर ने, उनका कहना है 2014 के बाद HARYANA की विकास को बढ़ाने की रफ्तार तेज की है, वैसी ही रफ्तार तेज की और की जाएगी और रेवाड़ी को पेरिस की संज्ञा देने की भी कोशिश की है। अगले 5 सालों में पता चल जाएगा अगर मुसेपुर साहब जीतते हैं तो फिर रेवाड़ी क्या पेरिस की, आ, विकसित जो आबो हवा है उससे कहीं मेल खाने लगता है या फिर नहीं। इस वक्त रेवाड़ी से मैं कुलदीप सिंह पठानिया, कैमरामैन अरशद खान के साथ R9 TV के लिए।